गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम हिस्ट्री का जो ग्यारहवा चैप्टर है, उसको आगे बढ़ाते हुए पढ़ेंगे। इसकी दो जो क्लासेज हैं, हमारी पहले हो चुकी हैं और ये हमारी तीसरी क्लास है। तो चैप्टर का नाम आपको पता ही है कि विद्रोही और राज। हमने जो लास्ट की वीडियो थी उसमें हमने पढ़ लिया है कि विद्रोह का स्वरूप कैसा था, विद्रोही के नेता कौन थे, उसके अनुयायी कौन थे और इस तरह से किसकी वजह से फैला, कौन सी भविष्यवाणी थी, कौन सी अफवाहें थी, लोगों अफवाहों में, लोग अफवाहों पे विश्वास क्यों करते थे, अवध का विद्रोह कैसा था, फिरंगी राज का आना और उसके ख़त्म करने के पीछे क्या धारणा थी। और इसी तरह से हमने ये भी पढ़ लिया है कि विद्रोही चाहते क्या थे। और तो आज हम पढ़ेंगे कि जो उसका दमन हुआ था, ये जो विद्रोह था, इसका दमन कैसे हुआ, इसको कुचला कैसे, ठीक है। तो पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कि वैकल्पिक सत्ता की तलाश, कि अब क्या हो रहा था कि जो विद्रोही थे उस उनको काफ़ी जगह पर जीत हासिल हो रही थी। जैसे कि उन्होंने देखते हैं हम कि दिल्ली में भी उनको दिल्ली में भी जीत हासिल हो गई थी। इसी तरह से उनको लखनऊ में, झांसी में, कानपुर में, तो ये इस तरह से वो जीतते जा रहे थे। तो जीतते जा रहे थे तो उन्होंने जो आपकी शासन और सत्ता की जो संरचना थी उसको भी उन्होंने दोबारा से स्थापित किया। और स्थापित करने के लिए उन्होंने क्या किया कि उन्होंने सबसे पहले अपनी वो दरबारी संस्कृति को ही अपनाया। दरबारी संस्कृति जैसे पहले दरबार होते थे, उसके राजा होते थे, ठीक है, और उसी के में बहुत सारे जो कवि थे, मंत्री थे, यानी पूरी जो पीछे की जो संरचना थी दरबार वाली, उन्होंने उन्हीं को दोबारा से लागू कर दिया। दूसरा उन्होंने क्या किया कि उन्होंने नियुक्तियाँ की। नियुक्तियाँ की मतलब क्या होता है कि विभिन्न पदों पर नियुक्ति की, यानी डिफरेंट जो डिपार्टमेंट थे वो बनाए, सबका अपना एक अलग अलग मंत्री बनाए। और फिर उन्होंने क्या किया, भूराजस्व थी, जो भूराजस्व अंग्रेजों की जो नीति थी या जो पद्धति थी उसको हटाकर उन्होंने जो भूराजस्व की एक अलग से क्या बनाई, एक अलग से पद्धति बनाई कि कैसे लोगों से भूराजस्व लेना है, कितना लेना है, यानी कि अपना अलग सिस्टम बनाया। चौथा उन्होंने क्या किया कि जो उनके सैनिकों के वेतन का भुगतान भी किया, का इंतजाम भी किया कि जो सैनिक हैं उनकी जो सैलरी है वो कैसे दी जाएगी, और ये सारा उन्होंने पहले से इंतजाम कर लिया। इसके बाद उन्होंने क्या किया कि उस उन्होंने देखा कि हमने जो लूटपाट और जो हो रहे थे उसके राज्य में, उनको बंद करने के लिए भी उन्होंने योजना बनानी शुरू कर दी। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि हमने जीत हासिल कर ली है, लेकिन उनको भी पता था कि अंग्रेज़ अभी भी हैं। जब अंग्रेज़ हैं तो युद्ध तो समाप्त हो ही नहीं सकता। तो जो युद्ध की जो नीति थी उसको क्या क्या कंटिन्यू करते रहे। तो इस तरह से उन्होंने अपनी ये सारी वो बनाई, योजनाएँ बनाई कि हमें वैकल्पिक सत्ता, जब उनको सत्ता मिल गई थी तो उनको कैसे आगे बढ़ाना है, ठीक है। और इसी तरह से फिर उन्होंने इस तरह से उन्होंने करते करते जो अपना अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ अट्ठावन तक उन्होंने काफ़ी जगह पर जीत हासिल कर ली थी। और अंग्रेज़ थे वो अवध के खिलाफ जो उनका विद्रोह था काफ़ी लंबा चला था। तो अंग्रेज़ों को भी ये पता चल गया था कि ये जो विद्रोह है इतना आसान नहीं है और उसको दबाने के लिए उनको क्या करना पड़ेगा, एक लंबा संघर्ष करना पड़ेगा। तो इस तरह से उन्होंने जो दमन करने के जो तरीके थे वो बदलने शुरू कर दिए। और दमन का मतलब क्या होता है, दमन दमन का जो मतलब होता है वो ये होता है कि ज़बरदस्ती किसी को दबा देना या किसी के ऊपर दब मतलब ज़बरदस्ती किसी को अपनी जो कुचल देना, एक तरह से इसका मतलब दमन का मतलब कुचलना भी होता है, ठीक है, कि कैसे उसने उन विद्रोह को कुचला। तो अठारह सौ सत्तावन के बारे में हमारे पास जो विवरण है उनसे साफ हो जाता है कि जो विद्रोह को कुचलना अंग्रेज़ों के लिए बहुत ज़्यादा आसान नहीं था। उसको कुचलने के लिए उन्हें काफ़ी संघर्ष करना पड़ा। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया कि जो भारत को दोबारा जीतने के लिए जो अपनी सैनिक टुकड़ियाँ थीं उनको रवाना किया, ठीक है। और सैनिक टुकड़ियों में क्या किया कि जो फौजियों के जो कानून थे ना उनको आसान, नए कानून पारित किए, उनको आसान कर दिया। यानी कि आसान का मतलब क्या है कि ज़्यादातर जो पावर थी वो क्या कर दी, सैनिकों के हाथ में दे दी। पावर थी जो शक्ति थी वो क्या कर दी उन्होंने, बढ़ा दी, शक्ति को बढ़ा दिया। किन की, फौजियों की, ठीक है। अब इसमें क्या था कि फौजी जैसे पहले जब किसी के ऊपर मुकदमा चलाते थे तो पहले वो क्या हो जाता, पुलिस में जाता, ठीक है। उसके बाद वो कहाँ जाता, वो कोर्ट में जाता या अदालत में जाता। फिर वहाँ पे जो न्याय जज होता था वो क्या करता था, उसका फैसला सुनाता था। लेकिन अब इन्होंने क्या कर दिया कि उन्होंने सीधा फौजियों को ही बोल दिया कि तुम जो चाहो वो कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि शक के आधार पर भी कि ये विद्रोह में शामिल है, अगर आपको विद्रोह में होने का शक हो, होता है तो भी आप उनको सज़ा दे सकते हो। और वो सज़ा इतनी कठोर दी कि सज़ा कर दी सज़ाए मौत।
ठीक है, कि यानी फौजियों अफसर, जो फौजी अफसर था और यहाँ तक कि जो अंग्रेज़ लोग थे, ठीक है, जो अंग्रेज़, आम अंग्रेज़ थे, यानी यानी वहाँ के जो आम अंग्रेज़ यहाँ पे रहते थे, उनको भी पावर दे दी कि अगर आपको लगता है कि ये विद्रोह में लिप्त है, अगर आपको उसका संदेह भी है तो भी उनको आप अरेस्ट करके और जो सज़ा है वो क्या होगी, मौत की होगी। यानी लोगों में खौफ पैदा करने के लिए उन्होंने ये भावना फैलाई, यानी ये कानून बनाया। दूसरा है कि नए नए विशेष कानून बनाए और ब्रिटेन से जो नए हथियारों से जो लैस थी वो सेना मंगाई। यानी कि नए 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 जो हथियार थे उनसे लैस जो सेना थी उनको उन्होंने बुलाया और वो सेना ने क्या किया कि इस विद्रोह को कुचलने में अंग्रेज़ों की काफ़ी हद तक हेल्प की, क्योंकि हमारे जो भारतीय थे उनके पास क्या होते थे, या तो तलवार होती थी, ठीक है, या तीर कमान होते थे, और या फिर जो किसान वगैरह होते थे वो तो कुल्हाड़ी बर्छे लेके ही लड़ने लग जाते थे। तो इनके पास कोई ऐसे हथियार नहीं होते थे, जबकि अंग्रेज़ों के पास क्या थी, तोप होती थी, उनके पास एक तरह से राइफल होती थी, गोला बारूद होता था। तो इस तरह से जो अंग्रेज़ थे उन्होंने अपनी सेना को नए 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 हथियार दिए और जिससे कि जो विद्रोह था वो कुचलना का, काफ़ी आसान हो गया। दूसरा था जो दिल्ली था, दिल्ली जैसे यहाँ पे है, इधर पंजाब है और इधर हमारा कलकत्ता है, तो दिल्ली के महत्व को वो भी समझते थे और हमारे विद्रोही भी। विद्रोहियों ने दिल्ली पे कब्जा कर लिया था तो उसको छुड़ाना अंग्रेज़ों के लिए इतना आसान नहीं था, तो इसलिए उन्होंने दो तरफ से हमला करा, इधर पंजाब से उन्होंने अपने सैनिक भेजे और इधर कलकत्ता से। तब जाकर उन्होंने सितंबर अठारह सौ सत्तावन में जाकर उन्होंने क्या किया, अट्ठावन में, सितंबर अठारह सौ अट्ठावन में जाकर दिल्ली को उन्होंने अपने कब्जे में लिया। क्यों? क्योंकि उनको खाली ये जो अपने स्टेट थे यही नहीं जीतने थे, उनको हर गांव को जीतना था, क्योंकि जो ये विद्रोह था इसमें हर गांव के लोग जुड़े हुए थे, ठीक है, देहात के लोग जुड़े हुए थे, सभी इनके खिलाफ थे और उनके खिलाफ जो उपद्रव, जो कार्रवाई शुरू की थी, उनसे अंग्रेजों को एहसास हो गया था कि ये सिर्फ सैनिक विद्रोह नहीं है, इसके पीछे तो एक बहुत बड़ा जन समर्थन मौजूद है। यानी कि ये खाली सैनिक विद्रोह नहीं है, जो सैनिक विद्रोह से जो स्टार्टिंग हुई थी वो नहीं है, अब तो इसमें काफ़ी जन समर्थन, यानी कि जो गांव के लोग हैं, देहात के लोग हैं, जो मिडिल क्लास लोग हैं, यानी हर तबके के जो लोग हैं वो इसमें शामिल हो गए हैं। और एक अंग्रेज अफसर ने तो अनुमान लगाया था कि जो अवध में की जो आबादी है उसकी लगभग तीन चौथाई वयस्क है, यानी तीन चौथाई जो जवान बच्चे हैं वो इस लड़ाई में शामिल हैं, वो इस विद्रोह में शामिल हैं। और इसीलिए अंग्रेज़ों ने मार्च अठारह सौ अट्ठावन में जाकर दोबारा से इस पर नियंत्रण कर पाए। ये इतना लंबा खींचा उनके लिए, ठीक है। इसके बाद <clears throat> जो अंग्रेज़ों ने जो सैनिक ताकत का एक भयानक पैमाने पर इस्तेमाल किया, यानी सैनिकों को हथियार दिए गए और उनका मतलब एक तरह बड़े पैमाने पर उनका इस्तेमाल किया सेना को। क्यों? क्योंकि उनको एक बड़े जो उत्तर प्रदेश का एक विशाल भूभाग है, उसके जो भूस्वामी थे, काश्तकार थे, वो सारे अंग्रेज़ों के खिलाफ थे। तो अंग्रेज़ों ने उन्होंने क्या किया कि अगर उनको जीत हासिल करनी है तो उनको तोड़ना होगा, क्योंकि इस विद्रोह में सभी शामिल हो गए थे। आम लोग भी थे, किसान भी थे, भूस्वामी भी थे, काश्तकार भी थे, ज़मींदार भी थे, साहूकार भी थे, सैनिक भी थे, आ, सारे शामिल थे। तो अंग्रेज़ों ने सबसे पहले सोचा कि अगर इसकी एकता बनी रही तो इनको हराना मुश्किल है, तो क्यों ना हम इनको एकता को तोड़े। तो इसीलिए उन्होंने जो भूस्वामी और जो काश्तकार थे उनको तोड़ना शुरू किया। और उनको कैसे तोड़ा उन्होंने? <clears throat> उन्होंने उनको लालच देना शुरू कर दिया। और लालच क्या दिया कि अगर तुम हमारे साथ मिलकर लड़ोगे तो जो आपकी भूमि है हम उनको छीनेंगे नहीं, ठीक है। तो इस तरह से उन्होंने उनको क्या किया, उनको एक लालच दिया। और लालच क्या दिया कि जो बड़े बड़े ज़मींदार थे उनको आश्वासन दिया कि अगर वो अंग्रेज़ों का साथ देते हैं, इस विद्रोह से हट जाते हैं, तो उनकी जो जागीरें हैं जिनको अंग्रेज़ों ने जब्त किया है वो उनको वापस लौटा दी जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से उनका क्या हो गया, उनको उन्होंने उनकी एकता को तोड़ दिया। उसके बाद जो था वो था कि उन्होंने कहा कि जो अंग्रेज़ों के साथ देंगे उनको इनाम दिए जाएँगे, ठीक है। और इनाम देकर उनको ज़मींदार बना दिया जाएगा या उनको कोई बड़ा पद दे दिया जाएगा। तो इस तरह से जो बड़े बड़े जो ज़मींदार थे, क्योंकि जो आम जनता थी ना वो अपने लीडर के पीछे लड़ रही थी। लीडर कौन थे? ये ज़मींदार थे या जो हटाए हुए राजा थे, तो यही तो थे। तो अगर उनको ही उन्होंने तोड़ लिया तो फिर जनता तो अपने आप मुकाबला नहीं कर पाएगी। तो इस तरह से उन्होंने उनकी एकता को तोड़ना शुरू किया, लोगों को लालच देना शुरू किया कि अगर वो हमारा साथ देते हैं तो उनको जागीर लौटा दी जाएगी या उनको नई जागीरें दे दी जाएगी, बड़ा बड़ा इनाम दिया जाएगा। तो इस तरह से उन्होंने विद्रोह को कुचलने के लिए नई कूटनीति का इस्तेमाल किया। दूसरे जो और बहुत सारे जो ज़मींदार थे वो अंग्रेज़ों से लड़ते रहे, जब उनके पास कुछ था ही नहीं तो कुछ तो नेपाल भाग गए, कुछ बीमार के कारण मर गए। तो इस आगे जो है वो है, अगर इसमें कई बार ये भी पूछ लेते हैं कि विद्रोह को दबाने के का के कौन से तरीके इस्तेमाल किए, या कई बार ये भी पूछ लेते हैं कि इसमें अठारह सत्तावन की क्रांति जो हुई थी या विद्रोह हुए थे उसमें भारतीयों के हार के क्या कारण थे। तो सबसे पहले अगर हम कारण की बात करते हैं तो सबसे पहला तो था संगठन का अभाव। कोई एक संगठन नहीं था, हर जगह अलग नेता थे, अलग अपना विद्रोह कर रहे थे तो उनमें संगठन का अभाव था, एक होकर नहीं लड़ रहे थे, सब अपने उसके लिए। दूसरा जो हमारा था वो क्या था कि उनमें <clears throat> एक तरह से उनका जो हथियार थे वो आधुनिक नहीं थे, तो आधुनिक हथियारों का भी क्या थी, कमी थी, आधुनिक हथियारों की कमी थी। ठीक है। तीसरा क्या था कि उनमें उनका जो लड़ने का जो उद्देश्य था वो अलग था, जो उद्देश्य थे वो विभिन्न थे। कोई अपनी जागीर के लिए लड़ रहा था, कोई अपने राज्य के लिए लड़ रहा था, कोई अपनी पेंशन के लिए लड़ रहा था, कोई अपनी सैलरी के लिए लड़ रहे थे। तो सबके अपने उद्देश्य क्या थे, विभिन्न थे। चौथा जो कारण था वो था कि जो अंग्रेज जो थे वो क्या थे, उनकी रणनीति का भी मजबूत थी, जबकि इनकी रणनीति क्या थी, कमज़ोर थी। रणनीति का कमज़ोर होना, ठीक है। तो कमज़ोर कैसे हुई कि उनका कोई वो नहीं था कि हमें क्या रणनीति है। जब उनको वो चपातियाँ बंटने का जो रिवाज था या जैसे ही नगाड़े बजते थे तो उससे लोग शामिल हो जाते थे। उनको ये नहीं पता था कि हमारी रणनीति क्या है, रणनीति के साथ नहीं लड़ते थे वो। सबकी अपनी अलग रणनीति थी। कोई कहते थे कि वहाँ पे जाके हमला करना है, उन तलवार से लड़ना है, तो उनमें कोई एक तरह से रणनीति उनकी नहीं थी। तो इसी तरीके से और भी बहुत सारे जो कारण हैं जिनकी वजह से क्या हुई थी, इसमें हमारी हार हुई थी। <clears throat> अगला है कि विद्रोह की छवियां क्या थी, कि इस विद्रोह को कैसे पेश किया गया। तो अगर हम विद्रोह की बात करते हैं तो इन पर जो दमन करने के जो तरीके थे उनको हम जान सकते हैं। जैसा हमने ऊपर पीछे देख चुके हैं कि जो विद्रोही की सोच थी के बारे में हमारे पास बहुत कम दस्तावेज है, क्योंकि जो विद्रोही थे वो अनपढ़ थे, उनको पढ़ने लिखने का इतना ज्ञान नहीं था, तो ना तो उनका कुछ रिटर्न में छोड़ के गए ना ही कुछ और। हाँ, जो हमारे पास मिला है विद्रोह का वो कुछ घोषणाएं हैं, अधिसूचनाएं हैं या नेताओं के पत्र, नेता आपस में जो पत्र व्यवहार करते थे या घोषणाएं की थी उन्होंने या कुछ अधिसूचनाएं थी, उनसे हमें पता चलता है कि विदेश जो विद्रोही थे वो क्या लड़ रहे थे और कैसे लड़ रहे थे। लेकिन हम उसकी बात करते हैं, हम आज देखते हैं तो ज़्यादातर हमें अंग्रेज़ों के लिखे दस्तावेज पर ही विश्वास करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने विद्रोही की कार्रवाई करते टाइम उनको क्या कहते हैं, लिखा था। अगर हम सरकारी ब्यौरे की भी कमी है, क्योंकि औपनिवेशिक जो शासक था या फौजी थे वो क्या करते थे, चिट्ठियाँ लिखते थे, डायरिया लिखते थे, आत्मकथा लिखते थे। तो इस तरह के बहुत सारे ब्यौरे हैं जिसमें असंख्य मेमो है, नोट्स हैं और उस परिस्थिति का आकलन या रिपोर्ट्स हैं। तो उनको देखकर ही हमें लगता है कि ये जो आंदोलन था ये क्या था। ठीक है। <clears throat> इससे ज़्यादातर हम जब मानो एक अंग्रेज अफसर अपना कुछ लिखेगा, पत्र लिखेगा या कुछ मेमो लिखेगा या नोट्स लिखेगा तो ओबियसली वो अपने देश की ही तारीफ़ करेगा, ठीक है। ये तो है नहीं कि वो इंडिया की तारीफ़ करेगा। तो इसीलिए हमें विद्रोहियों के बारे में कम जानकारी मिलती है। हमें जो सूचना मिलती है वो ज़्यादातर अंग्रेज़ों के लिखे हुए पत्र डायरियों से ही मिलती है। अगर हम इनके दस्तावेज को देखते हैं तो ज़्यादातर जो हमें अफसर हैं उनके मौजूद भय और बेचैनी का ही पता चलता है कि उस टाइम के जो अफसर थे वो कैसे डरे हुए थे। तो उन्होंने डाला है कि जो जनता है उनकी भावनाओं को कैसे भड़काया जाता था, कैसे उन्हें प्रतिशोध की जो या सबक सिखाने की जो भावना थी वो कैसे लोगों में आई और कैसे वो अपने सैनिकों को इस तरह से उत्साहित कर रहे थे या उत्तेजित कर रहे थे। और वो कौन कर रहे थे? वो ज़्यादातर ब्रिटिशर कर रहे थे। क्यों? क्योंकि जो ब्रिटिशर हैं <clears throat> उन्होंने कहा था सबसे पहले तो उन्होंने ऐसे चित्र बनाए हैं जिसमें उन्होंने अपने रक्षकों का अभिनंदन किया है। क्यों? अंग्रेजों द्वारा जो बनाई गई तस्वीरें हैं उनको देखकर हमें विभिन्न तरह की जो भावनाएँ हैं वो पैदा होती हैं। क्यों? क्योंकि उनमें ज़्यादातर में ये दिखाया है कि जो अंग्रेज अफसर होता था या कोई दूसरा अंग्रेज होता था, जो अंग्रेज़ों को बचाते थे विद्रोहियों को कुचलने से, तो उनका गुणगान किया गया है उन चित्रों में। जैसे रिलीफ ऑफ लखनऊ जो जॉन्स बार्कर ने बनाया था, तो इसी तरह का एक उदाहरण है जिसमें बताया है कि ये जो नीचे है देखो ये चित्र है, इसमें दिखाया है कि जो विद्रोहियों की टुकड़ी ने जब लखनऊ पर डेरा डाला था तो उसमें क्या था कि जो लखनऊ के कमिश्नर थे हेनरी लॉरेंस, उसने ईसाइयों को इकट्ठा किया और उनको बचाने के लिए क्या किया था, उन्होंने बेहद सुरक्षित रेजिडेंस में पनाह ली थी। लॉरेंस तो मारा गया था लेकिन उन्होंने वो रेजिडेंस जिसमें उन्होंने पनाह ली थी वो सुरक्षित रही थी। और 25 सितंबर को जो जेम्स ओट्रम और हेन, हेनरी हैवलॉक वहाँ पर पहुँचे थे तो उन्होंने विद्रोहियों को भगाया था वहाँ से और ब्रिटिश जो टुकड़ी थी सेना की उसको मजबूती मिली थी, ठीक है। 20 दिन के बाद जो ब्रिटिश टुकड़ियों का एक नया कमांडर बना कोलिन कैम्पबेल, उसने बड़ी तादाद में वो सेना लेकर वहाँ पर पहुँचा और ब्रिटिश के जो रक्षक सेना थे उसको उस घेरे से छुड़वाया और अंग्रेजों के अपने बयानों में लखनऊ की जो घेराबंदी थी उसमें उसने अपनी बहादुराना जो तस्वीर पेश की थी और जिससे कि जो ब्रिटिश सत्ता की जो निर्विवाद विजय की जो कहानी बन गई थी, ठीक है। तो इस तरह से जो हमारा ये चलता है। <clears throat> इसके आगे है जो बार्कर की जो पेंटिंग थी, इसमें कैम्पबेल के आगमन के क्षण का जश्न बनाते हुए दिखाया है कि जो कैम्पबेल वहाँ पे आता है तो ओट्रम हैवलो के तीनों ब्रिटिश जो नायक हैं वो मिलते हुए दिखे हैं, भीड़ की उसके चारों तरफ़ हैं, वो हाथ मिला रहे हैं और खुशी ज़ाहिर कर रहे हैं कि शायद हम अब विद्रोहियों को आसानी से हरा पाएँगे, क्योंकि अब उनको एहसास हो गया था कि हमारी जो सेना की जो ताकत है वो बढ़ने लगी है। दूसरा है कि जब इन चित्रों को देखते थे तो वहाँ के जो अंग्रेज़ जो जनता थी उनमें बड़ा गुस्सा आता था और वो ये सोचते थे कि हमारे जो सैनिक हैं, हमारी जो औरतें हैं, जो बच्चे हैं, उनके साथ जो इंडिया में क्या है अन्याय किया जा रहा है और उस अन्याय का प्रतिशोध लेने के लिए हमारी गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही है। तो इसीलिए वो अपनी गवर्नमेंट पे दबाव डालते थे कि इंडिया में या भारत में जो भी हमारे सैनिक हैं, बच्चे हैं, औरतें हैं, उनको बचाया जाए, उनकी रक्षा किया जाए। तो जो अंग्रेज़ और औरतें और ब्रिटेन की जो प्रतिष्ठा थी, तो बाहर जब उस टाइम अंग्रेज़ों के जो अखबार होते थे तो उनमें रोज़ यही इसी तरह की जो चर्चा होती थी, उनमें दिखाया जाता था कि कैसे भारत में जो औरतें हैं, बच्चों हैं, उनके साथ हिंसा हो रही है। ब्रिटेन की जनता उसका बदला लेने के लिए और भारतीयों के सबक सिखाने की मांग कर रही थी अंग्रेज़ी सरकार से। और अंग्रेज़ी सरकार से उन मासूम बच्चों को बचाने, औरतों की इज़्ज़त बचाने के लिए सुरक्षा की मांग कर रही थी। जो कलाकार थे वो सदमे और पीड़े की अपनी एक चित्रात्मक अभिव्यक्ति ज़ाहिर कर रहे थे। चित्रों के माध्यम से वो बता रहे थे कि कैसे हमारी जो जनता है, हमारी जो औरतें हैं या बच्चे हैं, वो क्या है, इंडिया में परेशान हैं और उनके साथ क्या किया जा रहा है, उनके साथ दुर्व्यवहार किया जाता है। इसी तरह से जोसेफ नोटेल था, उन्होंने विद्रोह के दो साल बाद एक चित्र बनाया था इन मेमोरियम, ठीक है। तो इन मेमोरियम में उन्होंने जो अंग्रेज़ थे कि जो औरतें थी, बच्चे थे, उन सबको लिपटे हुए दिखाया है कि कैसे वो डर के मारे अपने एक औरत के आगे जो सारे बच्चे हैं वो क्या है <clears throat> लिपट रहे हैं, क्योंकि बाहर जो था वो विद्रोह हो रहा था और विद्रोही उन तक पहुँच रहे थे। इसमें दिखाया है कि एक औरत है कैसे अपना विद्रोहियों से अपनी सुरक्षा करती है, कैसे वो अपने विद्रोहियों को मार देती है और अपनी रक्षा करती है। तो इस तरह के जो चित्र थे वो जनता से उनकी भावना पाने के लिए, उनकी सहानुभूति पाने के लिए करते थे। आगे है प्रतिशोध और सबक। तो अब यह था कि जैसे जैसे ब्रिटेन के गुस्से में <clears throat> बढ़ते जा रहे थे तो उससे क्या हो रहा था कि जो माहौल था वो भी सख्ते में आ रहा था। बदले की जो मांग थी वो बुलंद होती जा रही थी। जनता मांग कर रही थी सैनिकों से, सरकार से कि तुम उस दमन को दबाओ, हमारी जनता है उसकी सुरक्षा करो। तो इस तरह से न्याय के अनेकों चित्र आ रहे थे और बदले की मांग की जा रही थी कि जैसा वो कर रहे हैं उनके साथ उससे भी बुरा व्यवहार करो। तो जब अंग्रेज हमारे साथ यहाँ पे कर रहे थे, हमारे सैनिकों के मार रहे थे, हमारे विद्रोहियों को मार रहे थे, तो वहाँ पर ये दिखाया जाता था कि अंग्रेज़ है ना, वो अपना बदला ले रहे हैं, क्योंकि विद्रोहियों ने अंग्रेज़ों के साथ दुर्व्यवहार किया है। तो उसमें उनको जनता को खुशी मिलती थी और वो अपने आप को एक हीरो की तरह अपने आप को पेश कर रहे थे। अगला है कि दहशत का परिवर्तन किया गया था। तो विद्रोहियों को सबक सिखाने के लिए दहशत फैलाई जा रही थी, ठीक है। ऐसे चित्र बनाए जा रहे थे जिसमें ये दिखाया जा रहा था कि जो भी इस विद्रोह में शामिल होगा तो उसको मौत की सज़ा दी जाएगी। और इसीलिए क्या करते थे कि जो विद्रोही होते थे उनको तोप के मुंह पर बांधकर उसको बम से उड़ा दिया जाता था या फांसी दी जाती थी, और वो खुले ओपन में दी जाती थी ताकि जो लोगों में क्या हो जाए, दहशत फैल जाए, डर बैठ जाए और वो विद्रोह करने की ना सोचे। दूसरा है दया के लिए कोई जगह नहीं। जब ये प्रतिशोध की भावना का जो शोर मच रहा था, बदले की भावना का जो शोर मच रहा था, तो उस टाइम कुछ नरम सुझाव भी आए तो उनका मजाक बनने लगा। जैसे जनरल कैनिंग थे, उन्होंने कहा था कि नरमी और दया की भावना बरती जाए जो वफादारी सैनिक हैं को हासिल करने के लिए। तो ब्रिटिश जो प्रेस थी, जो मीडिया था, उसने उसका क्या किया था, मजाक उड़ाया था और इस तरह के चित्र बनाने शुरू किए थे कि जो, जो भी सैनिक है या राजा है, अगर वो अपने हथियार टेकता है, अंग्रेजों की शरण में आता है, तो उनको इस तरह से माफ़ कर दिया जाएगा। तो इस तरह से क्या था कि एक बुजुर्ग जो दिख रहा है तो उसमें ये कौन है, लॉर्ड कैनिंग है और ये भारतीय है। तो इसमें कहा था कि उस पर सर पे हाथ धर देगा और उसको माफ़ कर देगा अगर वो अंग्रेज़ों का साथ देता है तो। इसके बाद है कि राष्ट्रवादी दृश्य की कल्पना, कि हमारे इंडिया में जो राष्ट्रवादी जो दृश्य था उसकी कल्पना कैसे की गई। तो इसमें क्या है कि जो हमारा अठारह सत्तावन का जो आंदोलन था उसको अगर हम उसकी घटनाक्रम को देखें तो काफ़ी प्रेरणा मिलती है, क्योंकि इस विद्रोह के इर्द गिर्द राष्ट्रवादी कल्पना का एक जगत बन गया था हमारे देश में। उससे पहले राष्ट्रवादी कोई भावना ही नहीं थी, लेकिन इसके बाद लोगों में एक राष्ट्रवाद की भावना आई और इसीलिए इसको क्या कहा था, फर्स्ट स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है, क्योंकि इस जो विद्रोह था उसमें समाज के सभी तबके ने मिलकर भाग लिया था और जो साम्राज्यवादी शक्ति थी ब्रिटिशर, उनके खिलाफ उन्होंने मोर्चा खोला था। अगर हम इसके इतिहास लेखन की बात करते हैं तो अठारह सत्तावन की जो स्मृति है उसको याद रखने के लिए हमारे जो नेता थे उन्होंने भी बहुत सारे चित्र और पोस्टर बनाए थे, जिससे कि जो विद्रोह के जो नेता थे उनको नायक के रूप में पेश किया था, जो जनता को रणस्थल की तरफ लेके गए थे, जो दमनकारी जो ब्रिटिश शासन था उसको खिलाफ या उसको ख़त्म करने के लिए। इसमें एक चित्र भी दिखाते हैं कि एक आदमी होता है, एक सैनिक होता है, जो एक तरफ घोड़े की रास यानी घोड़े के जो बांधने जो रस्सी होती है उसको पकड़े होता है और दूसरे हाथ में तलवार थामे कहा जाता है कि लड़ाई लड़ने के लिए युद्ध स्थल में जाता है।
तो इस तरह से उनकी जो बहुत सारी कविताएँ लिखी गई है और ये जो हाथ में तलवार थामे और घोड़े की रास पकड़े जो जा रही है वो है झांसी की रानी और जिसका शौर्य, जिसके शौर्य का गौरवगान करने के लिए जो हमारी कवयित्री है और उसका नाम है सुभद्रा कुमारी चौहान। तो उन्होंने लिखा है कि कैसे वो अपने फौजी की पोशाक पहनकर एक मर्दाना शख्सियत के रूप में उसको चित्रित किया है कि वो दुश्मनों का पीछा करते हुए जो ब्रिटिश सिपाही थे उनको मौत की नींद सुलाते हुए आगे बढ़ रही थी। और इस तरह की जो कविता है जिनको हम कई बार पढ़ते भी हैं, हमारे बच्चे पढ़, पढ़े, बड़े भी हुए हैं उनको पढ़ते हुए, जैसे कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। तो इसमें दिखाया है कि जो झांसी की रानी है वो फौजी पोशाक पहनती थी, घोड़े पर सवार होकर तलवार हाथ में लेकर रणस्थल में गई और बहुत सारे जो अंग्रेज़ थे उनको मौत के घाट उतारा। ऊपर जो तस्वीर दिखाई इनसे हमें पता चलता है कि उन्हें बनाने वाले जो चित्रकार थे वो कैसे उन घटनाओं को चित्रित करना चाहते थे, क्योंकि वो भी यही बताना चाहते थे कि जो हमारे जो सैनिक हैं वो कैसे बहादुर थे, जो उनके नेता थे वो कैसे बहादुर थे और उनके माध्यम से हमारे जो देश के लोग हैं उनकी भावनाओं को, उनके एहसास को प्रतिबिंबित करना चाहते हैं, उनकी उन्हीं संवेदनाओं को शक्ल देना चाहते हैं। जो ब्रिटेन में छप रहे जो चित्र थे जो वहाँ की जनता को उत्तेजित कर रहे थे ताकि वो हमारे जो बर्बर समझते थे हमारे सैनिकों को, हमारे भारतीयों को, जो बर्बरता को दबाने की बात कर रहे थे। तो जिस तरह से ब्रिटेन में एक राष्ट्रवाद की भावना पैदा हो रही थी, उसी तरह से वही चित्र हमारे देश में भी थे जो एक तरह से लोगों में क्या कर रहे थे, राष्ट्रवाद की भावना पैदा कर रहे थे। तो ये जो चैप्टर है हमारे यहाँ पे ख़त्म होता है। तो इसमें जो दिखाया गया है कि अंग्रेज़ थे, उन्होंने कैसे चित्रों के माध्यम से इस आंदोलन को स्वरूप दिया, उन्होंने इसको एक बर्बर लोगों का झुंड बताया, ठीक है, असभ्य लोगों का झुंड बताया। तो इनको एक तरह से बर्बरता का प्रदर्शन करते थे। दूसरी तरफ हमारे जो देश के जो चित्रकार थे वो इसको राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम से जोड़ते हैं कि ये हमारे देश का पहला राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम बताया गया और इसमें लोगों की बहादुरी का नाय और जो नेता थे उनके, उनको नायक के रूप में दर्शाया गया और उनकी बहादुरी को प्रतिबिंबित किया गया। ठीक है, तो ये चैप्टर हमारा यहाँ पे ख़त्म होता है और जो नेक्स्ट क्लास है वो हमारी नेक्स्ट चैप्टर की होगी।